नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है अपने YouTube चैनल PFP में। आज 7 दिसंबर 2021 को मार्केट का सेंटीमेंट क्लियरली पॉजिटिव नज़र आता है। कल Nifty 50 250-300 पॉइंट नीचे चला गया था और आज 250-300 पॉइंट की तेज़ी नज़र आती है। तो क्लियरली बहुत ही जल्दी आपको सेंटीमेंट चेंज होता हुआ नज़र आता है। Nifty 50 1.56% ऊपर है, 17,150 के ऊपर की क्लोजिंग दिखाई पड़ती है। निफ्टी बैंक 36,600 के ऊपर है, 2.47% की शानदार तेज़ी देखने को मिली। जैसा हमने कल डिस्कस किया था कि निफ्टी बैंक का गिरावट में कंट्रीब्यूशन कम हो चुका है, अगर फर्दर गिरावट होती है तो दूसरे स्टॉक्स यहां पर ज़्यादा कंट्रीब्यूशन करेंगे। तो आज तेज़ी देखने को मिली तो रिकवरी में निफ्टी बैंक ने बहुत अच्छा कंट्रीब्यूशन दिखाया है। निफ्टी मिड कैप के बारे में बात करें 1.4% की तेज़ी दिखाई पड़ती है, जिसके कारण एडी रेशियो भी हमें एडवांस के फेवर में जाता हुआ नजर आया। कॉमोडिटी के बारे में बात करें, क्रूड ऑयल 4% ऊपर है, नेचुरल गैस 1% ऊपर है, गोल्ड में 0.3% की तेज़ी, सिल्वर में 0.7% की तेज़ी। तो कमोडिटी में भी आपको रिकवरी दिखाई पड़ती है। क्रूड ऑयल नेचुरल गैस में जो इतनी गिरावट हुई थी तो यहाँ पर भी स्लाइट रिकवरी नज़र आती है। लेकिन करेंसी के बारे में बात करें तो रुपये आपको वीक होता हुआ ही नज़र आता है, आज भी हमें स्लाइट वीकनेस दिखाई पड़ती है। ग्लोबल इंडाइसेस के बारे में बात करें तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ इंडिया में तेज़ी है, ग्लोबली मार्केट्स में आपको तेज़ी दिखाई पड़ती है। ग्लोबल इंडाइसेस आपको ऊपर जाते हुए नजर आए हैं। ओवरऑल सेंटिमेंट आपको आज के लिए सुधरता हुआ नजर आया, इसलिए हमारे मार्केट्स में अच्छी बाइंग होती हुई नजर आई है। निफ्टी के इंट्राडे चार्ट पर हमें क्लियरली पता चलता है कि शुरुआत ही बहुत अच्छी देखने को मिली। कल क्लोजिंग हुई थी तकरीबन 16,900 के आसपास और आज जो ओपनिंग हुई है तकरीबन 17,050 के आसपास हुई है, तो 150 पॉइंट के आसपास गैप अप ओपन हुआ। उसके बाद स्लाइटली गिरावट हुई, 17,000 पर सपोर्ट लिया। कंटिन्यूअसली मार्केट में हमें तेज़ी देखने को मिली है, 17,250 के लेवल्स नज़र आए हैं और ऊपर के लेवल से आपको यहाँ पर कोई खास गिरावट देखने को नहीं मिली। ऑफकोर्स गिरावट तो ये 250 से 180 पर आया है, 70 पॉइंट्स की गिरावट नज़र आती है, लेकिन ओवरऑल जो रैली देखने को मिली है वो सस्टेन होती हुई नज़र आती है। डेली चार्ट्स के बारे में बात करें तो आप देख पाएंगे डेली चार्ट्स पर हमें नज़र आता है कि कल जो गिरावट हुई थी बहुत ज़्यादा तीव्र गिरावट थी। पहली बार 17,000 के नीचे डिसाइसिवली हमें क्लोजिंग देखने को मिली। 16,900 के आसपास मार्केट आता हुआ नजर आया था, बहुत ज़्यादा वीक नज़र आता था, लेकिन आज हमें एकदम से सेंटिमेंट चेंज होता हुआ नजर आया। शायद किसी ने भी ये एक्सपेक्ट नहीं किया होगा। तो फिलहाल यहाँ पर जो सेंटिमेंट है वापस हमें शॉर्ट टर्म के लिए न्यूट्रल होता हुआ नजर आता है, जो कि कल बियरिश हो चुका था। तो यहाँ पर रेंज वही है 16,800 900 से करके 17,500 600 की रेंज हमें नज़र आती है, जहां पर निफ्टी हमें साइडवेज ट्रेड करता हुआ नज़र आ सकता है। जब तक ये लेवल टूटते नहीं है तब तक मार्केट इसी जोन में आपको ट्रेड करता हुआ नजर आएगा।
ये तो हो गया शॉर्ट टर्म व्यू। अगर मिड टर्म व्यू के बारे में बात करें, नेक्स्ट एक महीने के बारे में बात करें, तो मेरा मानना अभी भी यही है कि वीकनेस ज़्यादा है, स्ट्रेंथ से ज़्यादा वीकनेस ही मार्केट में नज़र आती है। टेक्निकली यहाँ पर आपको स्ट्रेंथ फिलहाल इतनी ज़्यादा नज़र नहीं आती। शॉर्ट टर्म के लिए ऑफकोर्स यहाँ पर अच्छी चीज़ें हो रही है। ये जो मूवमेंट होता है जनरली अगर बॉटम पे ऐसा कुछ बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल सिचुएशन हो जाता है तो वहाँ पर जनरली बॉटम बन जाता है और वापस तेज़ी देखने को मिलती है। लेकिन जब तक कोई कन्फर्मेशन नहीं मिलता है तब तक हमें यहाँ पर बहुत ज़्यादा बुलिश मिड टर्म के लिए एक आध महीने के लिए नहीं होना चाहिए। ओवरऑल ट्रेंड हमें थोड़ा सा वीक ही नजर आता है, तो संभल कर उस हिसाब से आपको बुलिश ट्रेड्स लेने चाहिए और टाइमली वहां पर प्रॉफिट भी बुक करना चाहिए। आज इतनी अच्छी तेज़ी देखने को मिली है और सिर्फ इंडिया में नहीं ग्लोबली भी दिखाई पड़ती है, तो ये काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग रहेगा कि एफ I S ने माल बेचा है या फिर नहीं बेचा, क्या उन्होंने खरीदारी कर ली है। कई बार ऐसा हुआ है निफ्टी में आपको 200 पॉइंट की तेज़ी एक दिन आई गई आ गई थी, लेकिन एफ I S ने फिर भी माल बेचा था, वहाँ पर डी I S ने खरीदा था, इस प्रकार की सिचुएशन हुई थी। तो आज भी काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग रहने वाला है कि एफ I S ने यहाँ पर खरीदारी की है या फिर नहीं की है। न्यूज़ के बारे में बात करें तो गवर्नमेंट ने ये बताया है कि long term capital capital gain tax हटाने का कोई भी उनका इरादा नहीं है, ना ही इक्विटीज़ में ना ही म्यूचुअल फंड्स में। तो ओवरऑल देखिए मार्केट ऐसा कुछ एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था कि long term capital gains tax हट जाएगा, लेकिन ये पार्लियामेंट में डिस्कशन चल रहा था तो वहाँ पर ये जवाब आया है गवर्नमेंट की तरफ से कि ऐसा हम कुछ भी हटाने नहीं वाले हैं। तो ये अपडेट मैं आपको कर देता हूँ। रिलायंस ने टू बिलियन डॉलर्स की प्रोडक्शन जॉइंट वेंचर फॉर्म किए with Abu Dhabi chemical company, तो रिलायंस के लिए बहुत अच्छी बात है, रिलायंस के शेयर होल्डर्स के लिए अच्छी बात है। हालांकि आज मार्केट इतनी ऊपर गई लेकिन वहाँ पर रिलायंस का कॉन्ट्रीब्यूशन इतना अच्छा देखने को नहीं मिला। एबीबी ने अपने ग्रोथ टारगेट्स तो बूस्ट कर दिए हैं, लेकिन सप्लाई चेन के कंसर्न्स नजर आते हैं, जो कि सिर्फ एबीबी के साथ ही नहीं बहुत सी कंपनीज में हमें नजर आते हैं। फैब इंडिया 3770 करोड़ का आईपीओ लाने के बारे में सोच रहे हैं, तो अच्छी बात है, फिलहाल तो आईपीओ की बारिश ही हो रही है। अरामको और L and T in pact to develop manufacturing capabilities in Saudi Arabia, तो एल एंड टी के शेयर होल्डर्स के लिए बहुत ही पॉजिटिव बात है। रिलायंस का तो अभी अरामको के साथ इतना यहाँ पर जो डील था कैंसिल हो गया, एल एंड टी ने कर लिया है। ऑफकोर्स वो कैंसिल नहीं हुआ, थोड़ा सा डिले होता हुआ नजर आता है, उसे ज़्यादा अभी स्टडी करने वाले हैं, उसके रिकंसिडर करने वाले हैं। बायोकॉन से रिलेटेड भी एक न्यूज़ है। बायोकॉन ने सऊदी ड्रग फर्म ताबुक के साथ टाई अप किया है to commercialise speciality speciality medicine. तो आज तो देखिए सऊदी अरेबिया से रिलेटेड बहुत सारी न्यूज़ आ रही है। रिलायंस की भी एक पर्टिकुलर न्यूज़ थी, बायोकॉन और एल एन टी की भी न्यूज़ नज़र आती है। रिलायंस ने जो आरईसी सोलर का जो परचेस किया है उसके लिए 736 मिलियन डॉलर्स का ग्रीन लोन उठाया है। तो ग्रीन लोन का मतलब क्या होता है, ये उन्हीं पर्टिकुलर एक्टिविटीज़ के लिए लोन दिया जाता है जो कि एनवायरनमेंट पे एक पॉजिटिव इंपैक्ट डालते हैं। तो ग्रीन लोन का जो इंटरेस्ट रेट होता है वो भी अपने जो नॉर्मल लोन से थोड़ा सा कम होता है। तो ऑफकोर्स अच्छी बात है, रिलायंस को तो पैसे चाहिए ही थे लोन के लिए, तो ग्रीन लोन लिया है तो इंटरेस्ट रेट भी ऑफकोर्स कम देना पड़ेगा।
रूट मोबाइल ने payment as a service click to pay service launch कर दी है। इंस्टेंट पेमेंट जो सर्विस होती है रूट मोबाइल ने लॉन्च की है, तो अच्छी बात है, नए सेगमेंट्स में कंपनी हमें एंटर होती हुई नजर आती है। रेट गेन का आईपीओ ओपन हो चुका है, क्यूआईबीज ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, एनआईआईज ने 0.03 टाइम्स का किया है, रिटेल ने 1.23 टाइम्स, एम्प्लॉय का 0.29 टाइम्स, टोटल 0.23 टाइम्स का सब्सक्रिप्शन दिखाई पड़ता है। तो ओवरऑल ओके सब्सक्रिप्शन ही अभी तक पहला दिन है, वेट करना चाहिए, ज़्यादा जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए। अगर अच्छा यहाँ पर सब्सक्रिप्शन होता है तो ही हमें यहाँ पर लिस्टिंग गेन के लिए अप्लाई करने के बारे में सोचना चाहिए, वरना यहाँ पर हम अवॉइड कर सकते हैं। आपका क्या व्यू है मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। Thank you, stay happy, happy investing.